माउंट पैरडाइस पबीक स्कूल तो स्टुडेंट स्टार्ट करते हैं आज का अपना क्लास और आज किस क्लास में देखने वाले हैं इंग्लिस रिडिंग बुक जो क्लास 3 की है उसके चैप्टर नबर 12 को इससे पहले हमने चैप्टर 1 से लेकर चैप्टर 11 तक अच्छे से हैं और उसका एक्सेस क्वेश्चन टिक दब कॉरेक्ट फिलिंद ब्लैंक आज हमने सॉल्व कर शुके हैं तो आज हमारा चैप्टर है चैप्टर 12 की और हम बढ़ते हैं और इसका भी हम लोग अच्छे से एकस्प्लेशन हिंदी के सांथ करेंगे और को देखेंगे तो प्ल इस आप लोग से एक नम्र निमेदन है कि आप इस वीडियो को अच्छे से पूरा देखें चलिए हम लोग समय को नविश्ट करते हुए अपना 12 चैप्टर करते हैं तो जो हमारा 12 चैप्टर है उस चैप्टर का नाम है दा अनहापी बस क्या होता है सैड अनहापी का अगर लोगो पता हुआ कि बस कोई उधास और कोई खुछ नहीं रहसकता है क्यांकि बसक्या एक नॉनलेविंट थींक तो इससे हमें जाहिर कर सकते हैं कि एक एसी स्टॉॉरी है तो एक इमैजिन डिया स्टॉरी है मतलब कि एक स्टॉरी नहीं ये एक कालिक कहानी है उस कहानी को लोग रीड़ करेंगे तो उससे हमें कोई फर्क पढ़ने वाला है नहीं हमें तो इस लिए तो प्रेश वीडियो को देखिए चलिए अपना शेप्टरी स्टार्ट करते हैं इस स्टोरी को तो मरा स्टोरी में फर्स्ट आफ कर रहा है read and enjoy this story कर रहे कि बस xyz 5044 और 24 as she was called was feeling sad राम करन 24 driver was worried and he patted 24 to make her feel better कर रहे कि जो बस है बस का नाम क्या है xyz और उसका नमबर है 5044 जिस बस को प्यार से लोग 24 के नाम से बुलाते थे उस बस का जो ड्राइवर था उस driver का नाम क्या था राम करन क्या था उस बस का ड्राइवर का नाम राम करन था जो ड्राइवर था कर रहे कि but double four did not feel better लेकिन एक दिन की बात ऐसी है कि ड्राइवर जो बस थी वो बैटर महसूस नहीं कर रहे थी मतलब को रोज तो यात्रियों को ढो रहे थी क्या करन था वो बता था कि sameness of everything रोज की उसके क्या काम था सेम रोड एक ही रोड पर चलना सेम पालेस एंड सेम पीपल मतलब की उसका डेली रोड पर चलेगी एक ही अस्थान पर रुकेगी और एक जहां और जो लोग बैटेंगे वही लोग उसके उसके बस बैठेंगे मतलब उसका रोज काम क्या था उसका रोज काम यही था कि एक भागती हुई और आएगी हापते हापते और उसके बस को रुकाएगी और उसमें बैठ जाएगी देन उसके पास एक ओल्ड मैन आएगा और ओल्ड मैन जो आएगा और क्या करेगा पूरे बस में बैठेगा और बस में पूरे बस चलने के तुरा नोश सोता रहेगा देन उसके बात कौन बैठेगा तो अस्कुल के तिन लड़किया बैठेंगी और बैठकर आपने के सार ए अपने आपने उज़ास था मतलब क्यों इसको लग रहा था कि मुझे क्या है मैं किवल यही करता रहा था मुझे और मतलब लोगों से मिलना है और नई जगवा पर देखना है इस वाई से फूरा क्या था अपने अपने उजास था इस स्टोरी को आए कर बढ़ते हैं क्या कहता है फिर उसके मत कर रहा है और मुझे चेंज की जरुवत है डबल फॉर किसको डबल फॉर बसको सब्सक्राइब किससे कर रहा है अपने से ऐसी रेसे द नाइट वो बोला कि मैं अब रात को रिष्ट करूंगा और आई वांट तू इससे मतलब अलग हो tomorrow I sell रहन वे और जब मैं अब तक सुबह रहन वे हो जोंगा मतलब फिर से रोट पर मतलब चलना सुलू कर दूंगा दोडना सुलू कर दूंगा तो मुझे जिसी पिटी पाले वाली रोड सणके पाले वाले जगा स्थान और पाले वाले लोग नहीं चा होता है the next morning the next morning as soon as a deport gates were opened double four quickly run out before anyone could stop her जैसी आगली सुबह होती है जो बस कहा लगती है बस लगती है डेपो में तो डेपो का गेट खुल जाता है बस टीपो का गेट खुल जाता है खुलने के बाद बस होती है वो किविकली रानवावे मतला भाग जाती है बीना रूके हुए डबल फोर टू का नीव रोड जो डवल बस है और टीकल नीव रोड वो नए रोड पे चल जाती है और वा कहां चलिया जाती है सी साइड मतलब की समूंद्रे किनारे she saw people weeding in the water and sleepy camel on the sand double for a spend on to the plaza cinema hall she also saw a church अब वो नई जगा पर जाती है तो क्या क्या देखती है तो देखती है कि कुछ लोग होते हैं जो पानी में ना रहे होते हैं कुछ sleepy जो camel होते हैं जो भी मज़े कर रहे होते हैं सेंड से और जो double for a spend है और टूल पला जा और cinema hall के पास देखती है वो देखती है उसके बाद वो क्या देखती है तो एक चर्च को देखती है डावल फो रियक्ट करती है अस्कूल बस की तरह तीला girl waves to the bus to a stop जैसे मतलब girls जो waves करते हैं बस to a stop बसा क्या करती है हाथ कोई लाती है अस्टोप कराती है बस को रहे हैं वह सारी चीजों क्या कर रहा है फिल कर रहा है फरली इन फदक कर लुग्ड अ लॉट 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 लाइक ऑन दा स्कूल girls see new day double for the next road on the central park when some boys were playing cricket उसके बाद देखते हैं कि जो मतलब कुछ बच्चे हैं जो central park में हैं और जहां पर लोग बहुत cricket खेर रहे हैं then just see as react the turning वहां सबर टनिंग लेती है double for suddenly stop और तरन लेकर वहां पर असानक से रुख जाती है असानक से रुख जाती है रुखने के बाद कर रहा है there before her eyes was a failed lady huffing and puffing walking down to the road could it be the lady from the bus stop and not I wasn't I was somebody but is but for a moment he moment it had looked like her and double for head double for head felt she was home double for one day one day how she would react her office that day उसके बाद ज्यसे वहां नई जगह पहुंच पहुंच जाने के बाद वह बहुत सारे चीजों को miss करती है क्या करती है बहुत सारे मिन्स करती है जसे शों शों को क्या कर रहे थी मतलब उसको नए जगह मिल जाते हैं नए लोग मिलते हैं नए कुछ तो मतलब थोड़ी मतलब नहीं होता है कि उदासी की चेरे उससे हो जाती है उसके बत कर रहा है वाजी पूपिंग एंड वाकिंग डाउन अरोड डबल फोर फेल्ट हॉम सीक सी मिच राम कर राम करण को मिस करती है और वहां पे जैसी नए लोग आते हैं तो वहां देकर बहुत साए लोग को मिस करती है काती है कि मेरा जो राम कर नो में ब्लेटी थी जो बस में बैळते हैं जो जी हो दौनी मिलती होती है नहीं मिलती है एक्वडीज to have double four back back double four back double four back with us again और वहां से क्या करती है फिर अपने डीपर में वापस आ जाती है वापस लोग को बैठाना सुरू करती है double foot to was happy to be back see was very happy so he hawn hawn honky with jawai और वहां से क्या करती है honky with jawai के साथ हो अपना क्या करती है सभी लोग को बैठा लेती है तो मतलब और वहां पे धीर दिर भी रोखाइपी हो जाती है तो मतलब कहने का मतलब है कि वो तो पहले नाकुस थी पुरण मित्र पुरारे सभी लोगों को इतना मिस करती है कि वहां उससे मन नहीं लगता है फिर आजाती है अपने घर आ प्रवाई अपना फिर से चल्णा सुरू कर देती है और इस पर जैसे घर आती है अपने लगों से मिलती है तो क्या हो जाती है फिर से वह खुस हो जाती है तो यह हमारा अपर अच्छी लोग होगी तो प्रीस इस स्टोरी को लाइक कर दीजिएगा एक अच्छा सा कॉमेंट कर कर दे दिए ऑती है आती है